जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. DRDO ने भारतीय थल सेना के लाइट वेटेड टैंक जोरावर के ट्रायल्स को करना शुरू कर दिया है, जिससे कि भारतीय थल सेना को हाई एल्टीट्यूड एरियाज में लाइट वेटेड टैंक्स आपके प्राप्त हो पाएंगे। तो ये जोरावर है क्या, सिग्निफिकेंस क्या है और कितने नंबर्स में हमारे Indian Army को इस प्रकार के लाइट वेटेड टैंक्स की रिक्वायरमेंट है, इसको हम आज के इस क्लास में कवर करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। DRDO जो कि हमारे Armed Forces का बेहतर तरीके से ध्यान भी रखती है और इस कारण से इन्होंने भारतीय थल सेना के काफी लंबे समय से पूछे जाने वाले, किए जाने वाले जो रिक्वायरमेंट है लाइट वेटेड टैंक से, अब इसको पूरी कर दी है। जी हाँ, DRDO के द्वारा लाइट वेटेड टैंक जोरावर को बना भी दिया गया है और इसके ट्रायल्स को अब ये करना शुरू भी कर दिए हैं। साथ ही साथ DRDO ने ये कहा है कि हम इस साल April 2024 में इस प्रकार के टैंक्स को Indian Army को दे देंगे, जिससे कि वो अपने लेवल पे भी इसके ट्रायल्स कर सके और जब ये ट्रायल में पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा तो इनकी प्रोडक्शन करना हमारी जितने भी भारत की इंडस्ट्रीज हैं उनके द्वारा शुरू कर दिया जाएगा। तो अभी DRDO ने कहा है कि हमने लगभग 100 किलोमीटर तक इसके ट्रायल्स को आपका किया है, जो कि काफ़ी सही तरीके से इसमें देखा गया। इसमें जो नए इंजन्स लगाए गए हैं DRDO के द्वारा वो काफ़ी अच्छे तरीके से रन भी कर रहे हैं और बेहतर तरीके से अपने मूवमेंट को कर रहे हैं। भारतीय थल सेना की जो मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रहती है वही टैंक्स का आपका इस्तेमाल किया करती है और हम सभी जानते हैं कि युद्ध कोई भी हो तो उसमें सबसे अग्रणी और सबसे प्रमुख भूमिका टैंक्स ही निभाया किया करते हैं। अभी Indian Army को जो है टोटल 59 जोरावर के लाइट टैंक्स आपके मिलेंगे, जो कि DRDO और लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा आपके बना के दिए जाएंगे। DRDO मेनली इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम कर रही है, फिर वो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी एल&टी को कर देगी और एल&टी शुरुआती में शुरू में जो है 59 जोरावर लाइट टैंक्स को आपका बनाएंगे, जिससे कि जो हाई एल्टीट्यूड एरियाज होते हैं वहां पर इनके डिप्लॉयमेंट की जा सके और बेहतर तरीके से ये वर्क हो सके। तो आप ये देख ही पा रहे हो कि इनके आपके ट्रायल्स DRDO ने किया है, 100 किलोमीटर तक इसको चलाया भी है और जो भी इसमें अभी रिक्वायरमेंट होगी उसको इसमें रखा जाएगा। और मेनली जो हमारे टैंक्स होते हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आपका इंजन का ही होता है, क्योंकि हमको जो हल और जो टरेट होती है, हल इसके नीचे का भाग कहलाता है, टरेट इसके ऊपर का भाग कहलाता है। उसमें सामंजस्य की स्थिति हो, इनके जो आपके बैरल्स होते हैं उनकी लंबाई कितने एक्यूरेट तरीके से वो फायर कर पा रही है, कितने क्रू कमांडर्स उसमें बैठ पा रहे हैं, किस किस प्रकार के इसमें जो है सिस्टम्स लगाए गए हैं, इन सभी चीज़ों को देखना होता है। भारतीय थल सेना की रिक्वायरमेंट है कि ये लगभग 295 आपके एडिशनल टैंक्स को ले, जो कि लाइट वेटेड टैंक हो, और इसके लिए कंपटीशन आपका काफ़ी हाई है हमारे भारत के मार्केट में और सभी भारतीय कंपनियां चाहती हैं कि उनको इस प्रकार के जो है कॉन्ट्रैक्ट मिले और वो भारतीय थल सेना के लिए टैंक्स को बनाएं। तो नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट आप कह सकते हो कि 350 का है और सिक्स से लेकर सेवन ऐसी फर्म है जो कि अपने ऑफर को कर रही, दे रही हैं कि हम इस आपके टैंक को बनाएंगे और एक लिमिट समय में जो है Indian Army को इस प्रकार के टैंक्स को भी दे देंगे। लेकिन अभी April तक का इंतज़ार किया जाएगा जब Indian Army इसको सही तरीके से चला के देखेगी और ये जानेगी कि हाँ अब इसमें सभी चीज़ें फिट हैं, बेहतर हैं, तभी जो है इनके आपके प्रोडक्शन का ऑर्डर दिया जाएगा। उसके लिए टेंडर भी आपका लाया जाता है। जो लाइट वेटेड टैंक्स होते हैं वो 25 टन के होते हैं। 25 टन बड़ा ही कम होता है ना। अच्छा, लाइट वेट टैंक्स की रिक्वायरमेंट क्यों है? क्योंकि आप अगर आप लद्दाख के हिली एरियाज पे जाओगे जहां पे भारत को चाइना से मुकाबला करना है, तो वहां पर इस प्रकार के टैंक ही काम आते हैं और ये काफ़ी आसानी से मूव भी कर पाते हैं और हाई आपके एलिवेशन पे आसानी से ये चढ़ भी पाएंगे, उतर भी पाएंगे। इस कारण से इनकी रिक्वायरमेंट अब काफ़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही है। क्रूशियल फीचर्स को देखें तो इसमें आपका active protection system, shield combat vehicle आपका लगाया गया है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स और प्रोजेक्टाइल के साथ इसको आपका लैस किया गया है, जिससे कि दुश्मन के लिए एक प्रकार से ये काल ही बना रह सके। हम देख रहे हैं कि 2020 में जब भारत और चाइना के बीच में गलवान वैली का इशू हुआ था, तो पैंगोंग शो लेक की तरफ जो है, जो कि ईस्टर्न लद्दाख का इलाका आता है, वहां पर चाइना ने अपने लाइट टैंक्स रखे हैं। तो उस लाइट टैंक्स का मुकाबला करने के लिए भारत को भी चाहिए कि हम इस प्रकार के लाइट वेटेड टैंक्स को निर्माण करें और इसका प्रोडक्शन का काम जो है DRDO ने तो बना भी दिया है, उसका ट्रायल भी हो चुका है और भी ट्रायल्स होंगे। तो इस प्रकार से ये काफ़ी हमको शक्ति प्रोवाइड करेंगे भारतीय थल सेना को लद्दाख की तरफ ऑपरेट करने में। तो डिजाइनर इसकी लार्सन एंड टुब्रो है, क्रू इसमें तीन लोग बैठ सक-, बैठ सकते हैं, इंजन इसमें डीजल इंजन है, मैन्युफैक्चरर DRDO L&T दोनों हैं। नंबर बिल्ड जो प्लानिंग की गई है 350 का इस, इतने इस प्रकार के इतने टैंक्स आपके बनाए जाएंगे। अब देखते हैं कि light tanks in the Indian army क्या क्या इनकी हिस्ट्री रही है। तो मेनली अभी तक जो हमारे पास टैंक थे वो मीडियम टैंक्स थे और हैवी वेट टैंक्स थे, लेकिन अब उनकी रिक्वायरमेंट के अलावा एक तीसरे प्रकार के टैंक्स की रिक्वायरमेंट हुई है जिसका नाम है लाइट वेटेड टैंक्स। तो इसलिए इसको बनाया जा रहा है और मेनली चाइना के कारण हम इस प्रोजेक्ट पर जो है वर्क कर रहे हैं। आप सभी जानते हो कि भारतीय थल सेना के पास T seventy two, T ninety, Arjun mark one, Arjun mark second जैसे मेन बैटल टैंक्स हैं, लेकिन ये मेन बैटल टैंक्स या तो हैवी हैं या फिर मीडियम है, ओके, लेकिन लाइट वेटेड नहीं है। तीसरी कैटेगरी हमारे पास नहीं है। इस कारण से हम इस प्रकार के टैंक्स को बना रहे हैं जिससे कि हार्श कंडीशन में वो वर्क कर पाए। तो इसमें जो प्रपोज डिजाइन्स है इसमें काफ़ी मैनुअल और लाइट वेटेड आपके इक्विपमेंट लगेंगे, जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया जिसमें स्वार्म ड्रोन्स आपके लगाए जाएंगे, हायर सिचुएशन अवेयरनेस प्रोग्राम इसमें रहेगा, लॉइटरिंग म्यूनिशंस रहेंगे, एंटी आर्मर सिस्टम रहेगा ना, नाग जैसी मिसाइल्स इसमें लगेंगी जिससे कि दुश्मन को बर्बाद किया जा सके। अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस जानें तो field artillery F V four three three one zero five M M की है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो।
कोएक्सियल मशीन गन इसमें 7.62 mm की लगी है, इसमें तीन लोग आ सकते हैं। स्पीड इसकी 70 किलोमीटर पर आवर काफ़ी बेहतरीन है, जितना हल्का होगा वो उतनी तेजी से आपका आगे बढ़ेगा। और फिर ऑफ रोड में, अगर ऑफ रोड है 35 से लेकर 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेगा। हॉर्स पावर ये 1000 हॉर्स पावर का प्रोवाइड करता है। जो मेन बैटल टैंक्स होते हैं, अजय आपका ये भीष्म हो गया, वो 1500 एचपी के होते हैं, ये आपका 1000 एचपी का है। ये भी सही है, कोई अच्छी, अच्छी बात है। अच्छा, इसका नाम जोरावर क्यों रखा गया? क्योंकि भारतीय थल सेना अपने शहीदों को, अपने सूरवीरों को हमेशा याद रखती है। भारतीय थल सेना के इतिहास में ऐसे ही एक सबसे शूरवीर हमारे ऑफिसर थे जिनका नाम था लेफ्टिनेंट जनरल जोरावर चंद बख्शी। ये परम विशिष्ट सेवा मेडल, महावीर चक्र, वीर चक्र और वीएसएम विशिष्ट सेवा मेडल थे। और अगर हम इनका लाइफ पीरियड देखें तो 21 अक्टूबर 1921 से 24 मई 2018 तक ये रहे और 2018 में ये इनका देहावसान हुआ। इस कारण से ये 5 गोरखा राइफल्स थे, इनको ट्रिब्यूट देने के लिए जो है भारतीय थल सेना ने जो अपने नया टैंक है उसका नाम क्या रखा, जोरावर रखा है। तो ये भी आपको पता रहे। वीर, वीर चक्र इनको क्यों मिला है? क्योंकि 1947-48 के पहली वॉर जो भारत पाकिस्तान के बीच में हुई थी उसमें इनको वीर चक्र मिला था। Mahavir Chakra for the capture of the Haji Pir Pass in Indo Pak war उन्नीस सौ पैंसठ, 1965 में काफी बड़ी भूमिका निभाई। Param Vishisht Seva medal for the capture of the crucial Chicken Neck sector in Pakistan 1971। Vishisht Seva medal led his battalion in a United Nation operation to undo the succession of the province of the Katanga from Congo in early 1960s. तो हमारा भी इतिहास वीर शूरवीरों से भरा हुआ है, इस कारण से टैंक का नाम हमारे इस वीर के ऊपर आपका पड़ा है। तो हम भी जो है इनको सदी सच्ची श्रद्धांजलि देते हैं। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करिए और वॉर एट टेन कोड का यूज करें, जिससे कि एडमिशन लेते वक्त आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिल जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।